तो Hello everyone यह है Electra Green Tack के Quarter 3 तो आगे यहां पर अणिलाइस करेंगे इस शेयर के रिजल्ट से यहां पर कैसे आई हैं तो देखते हैं यहां पर इस शेयर के Total Income को तो yearly basis में यहां पर जो income है वह around वैसे तो 25,012 लाग थी जो quarterly basis में 35,465 लाग यहां पर हो गई है quarterly basis में यहां पर जो share की income है वो यहाँ पर increase हुई है इस share के total expenses की अगर हम बात करें total expenses yearly basis में 23,282 लाग था जो quarterly basis में 30,473 लाग यहाँ पर हो गया है income के साथ यहाँ पर share के expense भी increase हुए है total comprehensive income yearly basis में 1,297 लाग था जो quarterly basis में 2,228 लाग के करीबन यहाँ पर हो गया है आगे इस share के earning per share को भी यहाँ पर देख लेते हैं तो yearly basis में 1,58 पैसे था इस share का earning per share अब quarterly basis में 2,71 पैसे के राउंड यहाँ पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share के result है वो काफी जादा बढ़िया देखने को मिले है price level की बात करें तो इस मन तक का share का maximum target 1,700 रुपे के राउंड तक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो अगर आपके पास यह share है और आप share को यहाँ पर hold करके रखने चाहे तो अपने own risk में share को आप जो है यहाँ पर long term के perspective से अपने own risk में यहाँ पर hold भी कर सकते हैं